जय हिंद, मैं मानिक नायक आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर welcome करता हूं। आज हम लोग SSC MTS 2023 के सेट नंबर 9 को यहां पे डिस्कस करने वाले हैं। टोटल जो एग्जाम हुआ था आपका संतावन शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, संतावन शिफ्ट में एग्जाम हुआ था और हम इसके नौवें पार्ट को डिस्कस करने वाले हैं, नौवें शिफ्ट को डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। शिंजो आबे जिनका हाल ही में निधन हो गया है वो जापान के प्रधानमंत्री के पद पर रह चुके हैं। तो शिंजो आबे जो है जिनका हाल ही में निधन हो गया है वो वो जापान के प्रधानमंत्री के पद पर रह चुके हैं। जापान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में कृषि जनगणना पाँच वर्ष के अंतराल पर आयोजित की जाती है। तो भारत में जो कृषि जनगणना होता है उसे पाँच वर्ष के अंतराल पर आयोजित की जाती है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा प्रसिद्ध उपन्यास भारतीय लेखक आर के नारायण द्वारा लिखा गया है? तो यह आपका the dark room इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रसिद्ध उपन्यास भारतीय लेखक आर के नारायण द्वारा लिखा गया है? तो डार्क रूम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय जलमार्ग टू जो है आपका नेशनल वाटरवे टू ब्रह्मपुत्र नदी की सादिया धुबरी खंड से स्थित है। तो राष्ट्रीय जलमार्ग टू जो आपका ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है जो कि सादिया धुबरी को जोड़ता है। नेक्स्ट है, बैडमिंटन में डबल्स कोर्ट की लंबाई और चौड़ाई जो होती है तेरह दशमलव चार से लेके इंटू छः दशमलव वन जीरो होनी चाहिए। तो बैडमिंटन में डबल्स कोर्ट की लंबाई तेरह दशमलव चार जीरो इंटू छः दशमलव एक जीरो मीटर होनी चाहिए। भारतीय संविधान का भाग चार जो आपका राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का प्रावधान करता है। भाग चार जो है भारतीय संविधान का नीति निर्देशक तत्व से जुड़ा हुआ है, यानी डीपीएसपी से जुड़ा हुआ है। Directive principle of state policy कहाँ से लाए हैं? तो हम आयरलैंड से लाए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तैराकी प्रतियोगिता का एक मान्य मान्य स्ट्रोक नहीं है? तो मान्य स्ट्रोक जो आपका लेग स्ट्रोक नहीं है, बाकी बैक स्ट्रोक होता है, फ्रंट स्ट्रोक होता है, ब्रेस्ट स्ट्रोक होता है। ठीक है, तो मान्य कौन सा नहीं है? तो लेग स्ट्रोक को नहीं है होता है। नेक्स्ट है, कौन सा समुदाय नौरोज या नौरोज का त्यौहार नौ वर्ष के रूप में मनाता है? तो ये हो जाएगा आपका पारसी समुदाय। तो कौन सा समुदाय है नौरोज या नौरोज का त्यौहार हर वर्ष नौ वर्ष के रूप में मनाते हैं? तो ये हो जाएगा पारसी का त्यौहार, पारसियों का त्यौहार। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज तृतीय ने पृथ्वीराज तृतीय ने ग्यारह सौ इक्यानवे में अफगान शासक सुल्तान मोहम्मद गौरी को हराया था। तो ग्यारह सौ इक्यानवे ने पृथ्वीराज चौहान ने अफगान शासक सुल्तान मोहम्मद गौरी को हराया था और इसके बाद ही जस्ट ग्यारह सौ बिरानवे में मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया था और मार दिया था। नेक्स्ट है, नाटी निम्नलिखित में से किस राज्य का एक लोक नृत्य है? तो नाटी जो है आपका हिमाचल प्रदेश का लोक नृत्य है। नाटी निम्नलिखित में से किस राज्य का एक लोक नृत्य है? तो ये आपका हिमाचल प्रदेश का लोक नृत्य है। नेक्स्ट है, पंडित किशन महाराज एक प्रसिद्ध क्या है? भारतीय तबला वादक है। पंडित किशन महाराज जो है आपका तबला वादक से हैं। पंडित किशन महाराज का संबंध जो आपका तबला वादक से हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय आय लेखांकन में जीवीए का अर्थ होता है ग्रॉस वैल्यू एडेड। राष्ट्रीय आय लेखांकन में जीवीए का अर्थ होता है ग्रॉस वैल्यू एडेड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देश में भारतीय जनसंख्या की वृद्धि दर ऋणात्मक थी? तो ये हो जाएगा आपका ग्यारह सौ इक्यानवे से लेकर ग्यारह उन्नीस सौ इक्कीस तक। तो निम्नलिखित में से किस देश में किस दशक में भारतीय जनसंख्या की वृद्धि दर जो है थी ऋणात्मक थी, यानी निगेटिव में चल रही थी, तो वो था आपका 1911 से लेकर 1921 तक का टाइम। नेक्स्ट है, वे जीव जो पादपों द्वारा संश्लेषित भोजन ग्रहण करते हैं उनको विषमपोषी कहते हैं। वो जीव जो पादपों द्वारा संश्लेषित भोजन ग्रहण करते हैं उन्हें विषमपोषी हम कहते हैं। नेक्स्ट है, लोहे पर जिंक की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को हम गैल्वेनीकरण कहते हैं, यानी गैल्वेनाइजेशन प्रोसेस जो होता है जिसपे हम लोहे के बचाने के लिए, लोहे को जंग से बचाने के लिए उस पर हम जिंक का परत बैठा देते हैं, उसको हम गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। नेक्स्ट है, वायसरॉय कर्जन जो है 1905 में बंगाल का विभाजन किया था। बंगाल का विभाजन जो है आपका कर्जन ने 1905 में किया था। नेक्स्ट है, पश्चिम बंगाल विभाजन के उपरांत ही क्या हुआ था आपका स्वदेशी मूवमेंट का स्टार्ट हुआ था 1905 में। पश्चिम बंगाल में स्थानीय तूफान को हम काल बैशाखी के नाम से जानते हैं। पश्चिम बंगाल में स्थानीय तूफान को हम क्या कहते हैं? काल बैशाखी कहते हैं। मैंगो शोवर जो है साउथ इंडिया में कहते हैं, केरला कर्नाटका रीजन में, लू आपका नॉर्थ इंडिया में कहते हैं। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या जो है दृष्टि से, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश किस स्थान पे है? तो उत्तर प्रदेश पहले स्थान पे है। जनसंख्या के अनुसार सबसे ज़्यादा जो है जनसंख्या कहाँ पे है? तो ये आपका उत्तर प्रदेश में हो जाएगा। सबसे कम जनसंख्या आपका सिक्किम में है। एरिया वाइज छोटा कौन सा है? तो एरिया वाइज गोवा हो जाएगा छोटा, और बाकी जो है आपका सिक्किम जो है सबसे जनसंख्या के मामले में सबसे कम है। समृद्धि 2022-23 strengthening augmenting and municipal revenue for infrastructure development in Delhi योजना के तहत, यानी आपका समृद्धि योजना के तहत लोग आवासीय संपत्ति के लिए वर्तमान और पिछले पाँच वर्षों से लंबित कर की केवल मूल राशि का भुगतान कर सकेंगे। ठीक है, कर की केवल मूल राशि का भुगतान कर सकते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या कोशिका के तीन मुख्य भागों में से एक नहीं है? तो ये हो जाएगा रिक्तियां हो जाएगा। निम्नलिखित में से क्या कोशिका के तीन मुख्य भागों में से एक नहीं है? तो रिक्तियां इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। बाकी केंद्रक होता है, कोशिका झिल्ली होती है और कोशिका द्रव होता है, आपका मुख्य भाग होते हैं, लेकिन आपका रिक्तियां नहीं होती है, रिक्तिका। नेक्स्ट है, निम्नलिखित अधिनियमों में से किस अधिनियम ने भारत में ब्रिटिश सरकार और ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियंत्रण की दोहरी व्यवस्था स्थापित की गई थी? तो यह था आपका सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। निम्नलिखित अधिनियमों में से किस अधिनियम ने भारत में ब्रिटिश सरकार और ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियंत्रण की दोहरी व्यवस्था स्थापित की थी? तो हो गया सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। नेक्स्ट है, जो बल पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न होते हैं उन्हें हम बहिर्जनित बल कहते हैं। जो बल जो है पृथ्वी के सतह पर उत्पन्न होता है तो बहिर्जनित, अगर पृथ्वी के अंदर होगा तो आपका अंतर्जनित। नेक्स्ट है, वज्जी महाजनपद जो है उसकी राजधानी थी वैशाली। वज्जी महाजनपद की राजधानी क्या थी? वैशाली, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मल्लिका साराभाई को वर्ष 2010 में भारत सरकार द्वारा प्रतिष्ठित पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। मल्लिका साराभाई को 2010 में भारत सरकार द्वारा प्रतिष्ठित पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
तांजावुर में वृद्धेश्वर मंदिर चोल शासकों द्वारा बनवाया गया था। तांजावुर में वृद्धेश्वर मंदिर जो आपका चोल शासक के द्वारा बनवाया गया था। और वृद्धेश्वर मंदिर किसने बनाया था? तो ये जगह राजा राजा चोल ने बनवाया था। और ये हमारा आज का सेट कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले सेट पे, तब तक के लिए क्या करना है, टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप यहाँ से इन पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।